हरे कृष्णा, राधे राधे। श्री ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज मैं आपको पुरुषोत्तम मास स्नान की जोड़ा जिमाने की कथा सुना रही हूँ, जिसमें भगवान स्वयं अपने भक्त का पुरुषोत्तम मास स्नान पूर्ण कराने के लिए उसके घर में जोड़े सहित जीवने आते हैं। तो आइए मन में भगवान पुरुषोत्तम का ध्यान करते हुए सुनते हैं अधिक मास की इस कहानी को। किसी गांव में एक सास बहू रहती थी। पुरुषोत्तम का महीना आया तो सासू ने बहू से कहा कि बहू, कल से पुरुषोत्तम का महीना लग रहा है तो मैं रोज पुरुषोत्तम मास नहाऊंगी। सासू जी की बातें सुनकर बहू ने पूछा, सासू जी ये पुरुषोत्तम का महीना क्या होता है, मुझे भी बता दो। तो सासू माता कहने लगी कि जिस महीने में सूर्य की संक्रांति नहीं होती, मतलब सूर्य एक राशि से दूसरी राशि में नहीं जाते, वो महीना दो बार आता है तो वह अधिक मास हो जाता है और तीन साल में एक बार आता है। इस अधिक मास को ही पुरुषोत्तम मास कहते हैं। यह भगवान कृष्ण का सबसे प्रिय मास माना जाता है। इस महीने में सवेरे जल्दी उठकर सूर्योदय से पहले उठना चाहिए, नारायण तारायण और पारायण करना चाहिए। तब बहू कहने लगी, सासू जी ये तो पता चल गया कि ये पुरुषोत्तम मास क्या होता है, अब ये भी बता दो कि ये नारायण तारायण और पारायण क्या होता है। तब सासू माता उसे समझाते हुए कहती हैं कि सुबह सवेरे जल्दी उठो, सूर्योदय से पहले उठकर नदी तालाब में नहाने जाओ, फिर वही नदी तालाब का पानी लेकर सूर्य देवता को जल अर्पित कर दो, इसे नारायण कहते हैं। फिर वही खड़े खड़े ध्रुव तारे के दर्शन करो तो इसे तारायण कहते हैं। यहाँ नारायण और तारायण इस तरह हो जाते हैं। अब पारायण का मतलब है कि भगवान की पूजा करके रामायण या भागवत का पूरे मास पारायण करो, यानी कि पूरे महीने रामायण की कथा पढ़ो, भागवत की कथा पढ़ो, पुरुषोत्तम की कथा पढ़ो, इसे पारायण कहते हैं। इस तरह से नारायण तारायण और पारायण करा जाता है। तब बहू कहती है कि माता जी अधिक मास करने का इतना पुण्य है तो मैं भी व्रत कर लिया करूंगी। तब सासू कहती है कि नहीं नहीं, तू मत कर, केवल मैं ही करूंगी। दोनों एक साथ करेंगे तो घर का काम कौन करेगा, सारा काम पड़ा रह जाएगा। बहू बेचारी डर जाती है तो कहती है कि ठीक है सासू जी, पर मन ही मन ठान लेती है कि करूंगी तो मैं भी, अधिक मास का व्रत चाहे जैसे भी करना पड़े करूंगी तो जरूर, सासू माता को नहीं बताऊंगी। दूसरे दिन लग गया पुरुषोत्तम मास। सासू माँ सुबह चार बजे उठी, तालाब में नहाने के लिए चली गई। सासू माँ के जाने के बाद बहू पीछे पीछे उठी तो सोचने लगी अब मैं तालाब में तो नहाने जा नहीं सकती, तो सोचने लगी कैसे नहाऊं। मटके में देखा तो पानी नहीं था, लेकिन मटके के नीचे जो कुंडा होता है जिस पर मटका रखते हैं उसमें पानी भरा हुआ था। तब वह उस पानी में नहा ली। फिर एक ताज़ा लोटा पानी का लिया कुएं से और जाकर छत पर नारायण तारायण कराई। उसके बाद घर के सारे काम जल्दी जल्दी निपटाने लगी। सोचने लगी सासू जी अगर नारायण तारायण करके आ गई तो डांटेंगी कि अभी तक काम नहीं किया।
फिर उसके बाद कुएं पर पानी भरने चली गई, वो भी भर लाई। ऐसा करते करते उसके काफ़ी दिन निकल गए। बहुत सारे घर के काम भी करती, रोज कुएं में पानी भरने भी जाती और कुंडे में से पानी लेकर नहा लेती और नारायण तारायण पारायण भी कर लेती। एक दिन की बात है, बहू को सारा काम करने में थोड़ी देर हो गई। जल्दी जल्दी कुएं पर पानी भरने गई। कुएं में से पानी भर लिया, लेकिन जब वापस आने लगी, घड़े को उठाने लगी तो वह घड़ा उठे ही नहीं। उसने बार बार कोशिश की घड़ा उठाने की, लेकिन वो घड़ा उठा ही नहीं। सोचने लगी कि रोज तो उठ जाता है, आज क्यों नहीं उठ रहा। सोच में पड़ जाती है, इधर उधर देखती है कि कोई हो तो मदद के लिए बुला लूं। तभी उसे एक लड़का दिखाई देता है। वह उस लड़के को बुलाती है और कहती है, भाई मेरा ये घड़ा उठवा दे। तब वह उसका घड़ा उठवा देता है और उसके सिर पर रखवा देता है और फिर बोलता है, सासू नहावे उंडे, बहू नहावे कुंडे। वह चला जाता है, बहू भी चली जाती है। अब ऐसा रोज होने लग जाता है। रोज बहू पानी भरने आती है, लेकिन पानी भरने के बाद घड़ा उससे उठता ही नहीं। रोज लड़का उसको वहीं कुएं पर बैठा मिलता है। वह रोज उससे अपना घड़ा उठवाती है, सिर पर रखवाती है और वह रोज यही बोलता है, सासू नहावे उंडे, बहू नहावे कुंडे। तो एक दिन बहू उससे पूछने लगती है कि तू रोज ऐसे क्यों बोलता है? तब वो बोलता है कि तुम रोज नहाती तो हो कुंडे के पानी से, इसीलिए कह रहा हूँ। तो बहू पूछने लगी, तुझे कैसे पता? अच्छा ये तो बता तेरा नाम क्या है? तो वो युवक बहुत ही मीठी मुस्कान के साथ कहता है कि मेरे को सब पता है। तब बहू सोचने लगती है, मैंने ही कभी बड़बड़ा दिया होगा और इसने सुन लिया होगा। बहू पूछने लगती है, अच्छा चलो तुम्हारा नाम तो बता दो, तुम्हारा नाम क्या है? तब वह लड़का कहने लगता है कि क्या करोगी मेरा नाम जानकर, मैंने तुम्हारा काम करवा दिया ना, बस इतना बहुत है। इस तरह से दिन बीतते रहते हैं। बहू उससे रोज नाम पूछती है, पर वह नाम नहीं बताता। एक दिन बहू अड़ जाती है और कहती है कि नाम बताओ। तो वह कहता है कि अच्छा ठीक है, मेरा नाम दामोदर है। अब बहू उसको नाम से पुकारने लग जाती है, दामोदर। उधर पुरुषोत्तम मास पूरा होने को आता है। तब सासू माँ बहू से कहती है कि बहू, पुरुषोत्तम मास पूरा होने वाला है, मुझे जोड़ा जिमाना है, तू पांच तरह के पकवान बना लेना। अब बहू तो चिंता में पड़ जाती है। वो सोचती है कि पुरुषोत्तम मास तो मैं भी कर रही हूँ, पर मैं जोड़ा कैसे जिमाऊंगी, जोड़ा कहाँ से लाऊंगी, घर में जोड़ा जिमाऊंगी तो सासू जी को पता चल जाएगा और पता चल गया तो बहुत डांट पड़ेगी। सोचते सोचते पूरी रात निकल जाती है, पर उसे कोई उपाय नजर नहीं आता। सुबह सवेरे नारायण तारायण करके पानी लेने कुएं पर जाती है। दामोदर वहीं बैठा मिलता है। वह दामोदर को अपनी समस्या बताती है कि पुरुषोत्तम मास पूरा होने वाला है और मेरे को जोड़ा जिमाना है, पर मैं कैसे जिमाऊं और किसे जिमाऊं? तब दामोदर कहता है कि तू चिंता क्यों कर रही है, मैं हूं ना, मैं आ जाऊंगा जोड़ा जीमने।
तब वह कहती है, मुझे जोड़ा जिमाना है, तेरी बहू कहाँ है? वो कहने लगा, तो चिंता मत कर, बहू भी आ जाएगी, बस तू दो थाली परोस कर तुलसी वृंदावन में रख देना और घंटी बजा देना, घंटी की आवाज़ सुनकर मैं आ जाऊंगा। बहू को तो कुछ समझ नहीं आता कि घंटी की आवाज़ सुनकर कैसे आ जाएगा। तब वह कहती है, ऐसे कैसे आ जाएगा, तुझे क्या पता मैं कहाँ रहती हूँ। तब दामोदर कहता है, तू चिंता मत कर, बस मैंने तुझे जैसा कहा है वैसा कर देना, तू सोचती बहुत है, जा अब घर जा, जो होगा देखा जाएगा। इस तरह कहकर वह बहू को घर भेज देता है। बहू घर आती है, जल्दी जल्दी सारे काम करती है, पांच तरह के पकवान बनाती है। सासू माता से कहती है, सासू माता अपने जोड़े को बुला लो, भोजन बन गया। तब सासू माता ब्राह्मण ब्राह्मणी के जोड़े को बुला लेती है, जोड़े को चौक में बैठा देती है और उनकी थाली परोस देती है। इधर बहू दो थाली लगाकर चौक में रखती है और दो थाली लगाकर पीछे के दरवाजे से तुलसी वृंदावन में रखाती है, घंटी बजा देती है। तब दामोदर अपनी एक छोटी सी सुंदर पत्नी को लेकर बहू के घर पर आ जाता है जीमने के लिए। उन्हें दोनों को रसोई में बिठा देती है और भोजन कराने लगती है। सासू माता का जो ब्राह्मण ब्राह्मणी का जोड़ा था वो चौक में बैठा था और बहू का जोड़ा रसोई में बैठा था। बहू भाग भाग कर चौक में सासू माता के जोड़े को भी जिमाती है और रसोई में दामोदर और उसकी पत्नी को भी जिमाती है। थोड़ी देर बाद सासू माता का जोड़ा जीम लेता है। तब बहू कह देखती है कि सासू माता तो जोड़े को जीमने के बाद रुपए दे रही है, पैसे दक्षिणा के रूप में, और कपड़े दे रही है। तब रसोई के अंदर जाती है और सोचती है कि मेरे पास तो कुछ भी नहीं, मैं क्या दूं, मेरा व्रत तो फिर भी अधूरा रह गया, अब मैं दामोदर को क्या दूं। उसे सोचता हुआ देखता है। तब दामोदर समझ जाता है कि फिर कुछ चिंता में पड़ गई। उससे पूछता है, अब क्या चिंता है? तब वह कहने लगती है कि मैंने तुम्हें जिमा तो दिया, पर मेरे पास तो कुछ भी नहीं जो तुम्हें दक्षिणा में दे दूं। तब वह कहने लगता है, तू चिंता मत कर, तू तुलसी के पत्ते तोड़ ला और मेरे हाथ पर रख दे। तब बहू दौड़ी दौड़ी जाती है और तुलसी के बिवड़े में से तुलसी के पत्ते तोड़कर लाती है। एक पत्ता दामोदर के हाथ पर रखती है, एक उनकी पत्नी के हाथ पर रखती है। जैसे ही हाथ पर रखकर पीछे होती है तो तुलसी का पत्ता सोने का सिक्का बन जाता है। बहू तो बहुत हैरान हो जाती है सोने का सिक्का देखकर। दामोदर से पूछती है कि तू बता कौन है? तब दामोदर कहता है, तूने मुझे अभी तक भी नहीं पहचाना, मैं कृष्ण भगवान हूँ और ये मेरी पत्नी रुक्मणी है, जिसके लिए तू पुरुषोत्तम का व्रत कर रही थी।
इतना सब कहकर भगवान उसको अपना विराट स्वरूप दिखाते हैं। बहू देखती है तो देखती ही रह जाती है, भगवान के चरणों में गिर जाती है, कहती है, भगवान मुझे तो माफ कर दो, मैं तो अज्ञान हूँ, मैंने तो आपको पहचाना ही नहीं, रोज आपसे पानी का घड़ा उठवाती रही। इस तरह से बार बार माफी मांगती रही, उनके चरणों में पड़ी रही, स्तुति करती रही। अब भगवान उसे आशीर्वाद देते हैं और जीम जाम कर वहां से चले जाते हैं। उधर सासू माता का जोड़ा भी जीम कर चला जाता है। सासू जी घर के अंदर आती हैं तो बहू से कहती हैं, चल बहू अब हम भी भोजन कर लें। भोजन करने रसोई में जाती है तो देखती क्या है, जिस थाली में दामोदर और रुक्मणी जी में थे वो तो हाथ हीरे मोती मानिक से भरी पड़ी है। जिस कलश में पानी पिया था वह भी सोने का हो गया है, वहां भगवान के पदचिन्ह छपे हुए हैं। तो सासू माता तो आश्चर्य में पड़ जाती है। बहू से पूछती है, बहू ये सब क्या है? अब बहू हैरान तो थी पर डरते डरते सारी बात बताती है। सासू माता, आप पुरुषोत्तम मास नहा रही थी, मैंने भी सोचा मैं भी नहाऊंगी। आप रोज तालाब में नहाने जाती थी, मैं कुंडे के पानी से नहा लेती थी। इस तरह से बताने लगी। जब आपने जोड़ा जिमाने को कहा तब मैंने सोचा मैं किसे जिमाऊंगी। वहीं कुएं पर एक लड़का मिलता था जो मेरा रोज घड़ा उठवाता था। मैंने उससे कहा तो कहने लगा मैं आ जाऊंगा जीमने। सासू जी वो तो भगवान कृष्ण और रुक्मणी जी थे। तब सासू माता बोलती है, तुझ पर तो पुरुषोत्तम भगवान की कृपा हो गई, तुझ पर तो अधिक मास टूट गया, भगवान ने तुझे साक्षात दर्शन दिया, जोड़े के रूप में भगवान खुद तेरे घर आकर जीम भी लिए, भगवान ने तो तेरे भंडार भर दिए। इस तरह सास बहू दोनों का अधिक मास संपन्न होता है। भगवान की कृपा से उनके घर में अन्न धन के भंडारे भर जाते हैं, उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। हे पुरुषोत्तम भगवान, जैसे आपने बहू पर कृपा की वैसे ही पुरुषोत्तम मास स्नान करने वाले सब पर अपनी कृपा बनाए रखना, सबकी मनोकामना पूरी करना। बोलिए पुरुषोत्तम भगवान की जय हो। आइए अब सुनाती हूँ आपको तुलसी माता की कथा। बोलिए तुलसी माता की जय हो। किसी गांव में एक लड़की अपने माता पिता के साथ रहती थी। लड़की बहुत पूजा पाठ करती थी, बहुत धर्म कर्म करती थी, रोज तुलसी जी की पूजा करती थी। उसका तो रोज का नियम था, जब तक तुलसी जी की पूजा नहीं कर लेती थी पानी भी नहीं पीती थी। पहले तुलसी माता का पूजन करती, तुलसी माता के पास दिया जलाती, परिक्रमा करती, कथा पढ़ती, आरती करती, उसी के बाद कुछ खाती पीती थी। धीरे धीरे समय बीतने लगा और वो बड़ी हो गई। तब उसके माता पिता ने उसकी शादी कर दी। उसकी तुलसी पूजा देखकर उसकी शादी में भी उसके माता पिता ने उसे तुलसी जी का एक गमला दिया। लड़की अपने ससुराल में पहुंच गई। ससुराल में भी उसने तुलसी पूजा का अपना नियम जारी रखा। सुबह सवेरे सबसे पहले उठते ही स्नान करती, घर की साफ सफाई करती, फिर तुलसी जी की पूजा करती और उसी के बाद कुछ खाती पीती।
उसकी दुरानियाँ जेठानियाँ थी, वो उसका मजाक उड़ाती और कहती, बड़ी पूजा पाठ करती है, बड़ी धर्म कर्म वाली बनती है, क्या मिल जाएगा तुझे पूजा पाठ करके, अरे ये ढोंग दिखावा बंद कर। लेकिन वो किसी की बात नहीं सुनती और अपने पूजा पाठ को अपने नियम से रोज करती। तब वे दोनों बड़ी गुस्सा में आ जाती और तुलसी जी के गमले को छुपा देती। वो लड़की बड़ी मुश्किल से तुलसी जी का गमला ढूंढती कि पता नहीं आज कहाँ छुपाया होगा। उसके बाद तुलसी जी की पूजा करती, परिक्रमा करती और फिर कुछ खाती पीती। तब उन्होंने देखा कि ये तो रोज गमला ढूंढ लेती है। तो एक दिन उन्होंने गमले को तोड़ फाड़ कर बहुत दूर फेंक दिया। अब लड़की ने जब खाने का समय हुआ, पूजा पाठ का समय हुआ, तब गमले को बहुत ढूंढा, लेकिन उसे गमला कहीं मिला नहीं। गमला ढूंढते ढूंढते बहुत परेशान हो गई और बहुत दुखी भी हो गई। उस दिन उसने खाना भी नहीं खाया, क्योंकि उसका तो नियम था जब तक तुलसी जी की पूजा नहीं कर लेती थी पानी भी नहीं पीती थी। तब उसे भूखी प्यासी पड़ी देखकर, उसकी सच्ची भक्ति देखकर तुलसी माता बहुत प्रसन्न हुई और उसके कमरे में तुलसी माता प्रकट हो गई और प्रकट होकर उसे कहने लगी कि अब तो चिंता मत कर, अब तुझे तुलसी जी की पूजा करने के लिए तुलसी का गमला ढूंढना नहीं पड़ेगा। इतना कहकर तुलसी माता अंतर्ध्यान हो गई। उनके अंतर्ध्यान होते ही उसके कमरे में तुलसी जी का एक गमला रखा पाया। उसे देखकर लड़की बहुत खुश हो गई। अब सोचने लगी कि अब मेरी तुलसी माता को कोई चुरा भी नहीं सकता, पूजा करने के लिए मुझे कहीं बाहर भी नहीं जाना पड़ेगा, मेरी तुलसी माता को कोई कहीं फेंक भी नहीं सकता। अब वह अगले दिन सुबह जल्दी उठी, स्नान किया, तुलसी माता की पूजा की, खाना खाने बैठी। तब उसकी देवरानियां जेठानियां उसका मजाक बनाने लगी, क्योंकि उन्हें तो पता ही नहीं था कि उसने तुलसी पूजा कर ली। वे कहने लगी, देखो देवरानी का नियम धर्म पूरा हो गया। तब वे पूछने लगी, क्या हुआ, आज तुलसी पूजा नहीं करोगी? तब वह कहने लगी कि जीजी मैंने तो पूजा कर ली। तब वे कहने लगी, कहाँ से कर ली पूजा, कहाँ है तुलसी का गमला, वो तो हमने फेंक दिया था। तब वो कहती है, दीदी मेरे तो कमरे में ही तुलसी जी का गमला है। अब वे भागी भागी उसके कमरे में जाती हैं, वहाँ देखती हैं तुलसी जी का गमला रखा है, हरी हरी तुलसी लहरा रही है। तब वे जेठानी और देवरानी अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हो जाती हैं। अपनी देवरानी से, जेठानी से, तुलसी माता से क्षमा मांगने लगती हैं और कहती है कि तुम्हारी तो भक्ति सच्ची है, हमें माफ़ कर दो, हमने तुम्हें बहुत परेशान कर दिया। तब वह कहती है, कोई बात नहीं दीदी, मैंने तो आपसे कभी नाराज हुई नहीं, मैंने तो आपको पहले ही माफ़ कर दिया था। तब वे सभी देवरानियां जेठानियां मिलकर तुलसी जी की पूजा करने लगती हैं। हे तुलसी माता, जैसे आपने उस लड़की पर कृपा की, वैसे ही आपकी भक्ति करने वाले सब पर कृपा करना। बोलिए तुलसी माता की जय हो।